नवस्ते, बीदर क्रियेटर चनल में मैं समर आपका हार्टिक स्वागत करता हूँ इस एपिसोड में मैं सेयर करने जा रहा हूँ बॉनसाइफ फॉरिस्ट आप कैसे बनाएं सबसे पहले आपको जरूरत होगा कुछ पेरों का यह जो इमली के पेरों को आप देख रहे हैं इन्हें मैं बीज से उगाया था पिछले सेप्टेमबर 2015 में बीच में एक बार रूट करेक्शन करके रिपॉर्ट भी किया था इनका हिस्टरी जानने के लिए आपको डिस्किप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा बॉनसाइ फॉरेस्ट बनाने के लिए आपको पहले पेर कलेक्ट करना होगा तीन, पांच, साथ, नौ ऐसे बेजोर संख्या में आपको पेर लेना है मैं साथ पेरों का यूज़ कर रहा हूँ कुल आठ पेरों में से सबसे बड़ा पेर को मैं इंडिविज्वल बॉनसाइ बनाऊंगा हर एक पेर का अलग-अलग स्ट्राक्चर और हाइट बॉनसाइ फॉरेस्ट को सुन्दरता देता है इसे बॉनसाइ लैंसकेप भी कहा जाता है Landscape में हर एक पेर एक individual bonsai ही होता है इसलिए पेरों का root ball फ्लैट और radial roots से भरा हुआ होना चाहिए Bonsai roots structure अब कैसे बनाएं ये जानने के लिए description box में link आपको मिल जाएगा इसे पाने के लिए आपको root ball correction करना पड़ेगा वीडियो में आपको आठ अलग-अलग पेरों का root ball correction देखने को मिल रहा है ध्यान से देखिए मैं tap roots फ्रून कर रहा हूँ उपर या नीचे जाने वाला roots फ्रून कर रहा हूँ में आपको खून कर रहा हूँ झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर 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 दो बॉनसाई बनाने के लिए ट्रांक चौप करना ही पड़ता है नहीं तो पेर लंबा ही होता जाता है आठ अलग अलग पेरों का ब्रांच स्ट्रक्चर करेक्शन देखके आपको एक कंसिप्ट आ जाना चाहिए एक ही बात आप ध्यान में रखिएगा कि ब्रांच फ्रून करने से पहले आपको बहुत सोच विज़ार करना चाहिए एक भी ऑथिन्टिक ब्रांच गलती से काटने के बाद आपको वापस नहीं मिलेगा लापस नहीं मिलेगा कर दो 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 झाल झाल रूट बॉल ऐसा होना चाहिए कि पेर अपने आप ऐसा खरा रहे झाल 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 बॉल झाल प्लास्टिक बॉल झाल मेज यूज करूंगा सोयल मिक्स जो मैं यूज कर रहा हूँ पार्लाइट भर्मिकुलाइट और कोको पीट का मिक्शर है प्लान्टेशन के लिए आपको पहले इसका बेस्ट लेयाउट सोच के रखना हैं मैं अभी इसका बेस्ट लेयाउट सोचा नहीं चोकि अगला दो या तीन साल लग जाएगा मेरे पेरों का ट्रेनिंग करने के लिए तब तक इनका स्ट्राक्चर भी बदल जाएगा पेरों को प्लान्ट करने के लिए कुछ पेबिल्स का साहरा लीजिए ये पेरों को खरा रहने के लिए मदद भी करेगा और लैंस्केप में एक सुन्दरता भी लाएगा हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 ह कर दो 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 कर लेवल में कुछ इंट के टुक्रे जो सॉयल को प्रोटेक्ट करेगा कुछ मौस जो ग्रास के लूग लाता है टॉप सॉयल में कुछ सैंड नैचरल लूक के लिए और अच्छे तरह से वाटरिंग पहला 15 दिन इसे सेट के नीचे रखना है और जब इसमें नएने ग्रोट आने लगेंगे तब इसे आप फिर से दूब में रख सकते हैं तब इसे से रखना है आज के लिए इतना ही दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार के लिए आज के लिए आज के लिए नमस्कार